हालो पेरेंट्स हावा ये ओल कैसे आप सब मैं गीता स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चानल पर आज की वीडियो है मेरी फॉनिक साउम की आई हो ये वीडियो आपको बहुत हेल्फुल रहेगी आपने बेबी को फॉनिक साउम सिखाने के लिए देखें सबसे पहले हमारा यहाँ पर एल्फेबेट्स हैं स्मॉल लेटर एंड कैपिटल लेटर में उसके बाद हिंदी में है कि उसको हम क्या बोलेंगी जैसे आप बी बी बास इस बाल एस इस आप इसेप Experiment F. F. F.O. फिरा ऐफट आप है सिट काप डी जी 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 इसेँ एक आप. H. H. Horse says horse I. I. E. says inkpot J. J. 써s is jug K. K.hone says kite L. L.А. says lemon M. Mom Mom says mango N. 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 says net O-O-O says Owl, P-P-Pos says Parrot, Q-Q-Q-Gow says Queen, R-R-R says Rabbit, S-S-S says Sun, T-T-Tos says Tiger, U-U-R says Umbrella, V-V versus Van, W-W versus Parch, X-X-X says X-3, Y-Y here says Yuck, J-J-J says Zoo. अगर आप इस परमिशन से बेबी को वनिक साउंड सिकाएंगे तो आपका बेबी कभी नहीं बोलेगा, इसमें हमें ये वेनिफिट हो हैं कि हमें capital letters भी बेबी को समझ आ रहे हैं, small letters भी समझ आ रहे हैं and इनको हिंदी में क्या बोलते हैं ये भी समझ आ रहे हैं and two-two example मैंने य airplane, apple, arrow, हम कुछ भी बोल सकते हैं, अगर बेबी को two-three example के साथ बच्चे को समझाएंगे तो वो उन example को learn कर लेगा और कभी नहीं बूले कर से ball, bat, cat, cow, doll, dog, लो हमने two-two, three-three example अगर बच्चे को हम साथ महीं उसके repeat करेंगे, तो आपका बेबी बहुत आसानी से phonic sound को सीखे क भी और बहुत इंजोई भी करेगा, अगर ही मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक सरू कीजेगा, तैंक यू